तो चलिए देखते हैं कि electromagnetic induction के लिए फैराडे का फर्स्ट लॉ क्या होता है। यहाँ पे हमने एक कॉइल को रिप्रेजेंट किया है जिसके पास में हमने एक मैग्नेट को रखा हुआ है। जब हम इस मैग्नेट को इस कॉइल के पास लेकर जाते हैं तो इस कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है। अब फैराडे के फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग जब भी किसी कॉइल या किसी भी कंडक्टर से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो उस कॉइल या कंडक्टर के अंदर एक ईएमएफ प्रोड्यूस होता है और इस कॉइल के अंदर ये ईएमएफ तब तक प्रोड्यूस होता रहता है जब तक इस कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता रहेगा। यानी कि सिंपली हम कह सकते हैं कि फैराडे का फर्स्ट लॉ हमें किसी भी कॉइल या किसी भी कंडक्टर में ईएमएफ के प्रोड्यूस होने के रीज़न के बारे में बताता है।